हेलो बच्चों, welcome back to my YouTube channel. कैसे हैं आप सब? तो बच्चों, आपका ये लास्ट आपकी ये रह गया था चैप्टर आपकी सेकंड क्लास की marigold का, तो आज हम इसको फिनिश कर लेते हैं। तो the name of this chapter is thegrasshopperandtheant. तो ये एक स्टोरी है, मैं आपको आउटलाइन देती हूँ, वर्ड मीनिंग आप को मैं साथ के साथ कराती चलूँगी। तो this is the story about a lazy grasshopper. ये है लेजी ग्रास हॉपर, ये, और ये है एंट्स। तो वैसे भी माना जाता है जो एंट होती है वो सबसे ज़्यादा मेहनत करती है इस वर्ल्ड में। तो ये समरी मैं आपको बताती हूँ थोड़ी सी कि this is the story about a lazy grasshopper. The grasshopper was so lazy and spent his whole time idle. खाली टाइम वो अपना मतलब गुजारता था पूरा दिन। और ये क्या था, that was a summer season. इस, अ, जो स्टोरी है इसमें क्या बताया है कि समर सीजन है और हार्ड वर्किंग जो एंट्स है वो पूरा दिन काम करती हैं अपना जो है विंटर की नाइट्स के लिए फूड स्टोर करने के लिए। और जो ग्रास हॉपर है वो उनका मजाक उड़ाता है, उन पे हंसता है। फिर क्या होता है, मतलब आगे स्टोरी में देखेंगे कि कैसे कैसे वो फिर उसको गलती का एहसास होता है। तो स्टार्ट करते हैं। Once there lived a lazy grasshopper. ये एक, आ, ग्रास हॉपर आप अगर अपनी लैंग्वेज में हिंदी में बोलेंगे तो टिड्डे को बोलते हैं। तो जो एक बार था कि वो लेजी यानी आलसी, लेजी मीन्स लेजी, एक ग्रास हॉपर था, एक टिड्डा था आलसी। He did not like to work, उसको क्या था, काम करना पसंद नहीं था। All day long he sang songs and played in the warm sunshine. तो सनशाइन क्या होता है, धूप, मतलब, अ, जो गर्मियों में जो धूप होती है उसमें सूरज की जो रोशनी होती है, धूप होती है, उसमें तो सारा दिन वो क्या करता था, गाने गाता था और, अ, पूरी गर्मियों में मतलब कि अपना टाइम ऐसे ही वेस्ट करता था। तो पूरे दिन जो गर्म धूप में वो गाने गाता था, खेलता था। Hee hee look at me, I am as happy as can be. तो वो क्या कहता है, हे हे मुझे देखो, मैं जितना खुश रह सकता हूँ उतना खुश हूँ। The grasshopper laughed, laughed means हंसना, at the hard working, hard working means मेहनती, जो परिश्रमी होती है, जो हार्ड वर्क कर रही हैं ants, as they work day and night. और वो क्या, वो क्या कहता है, hee hee look at me, I am as happy as can be. हे हे मुझे देखो, मैं जितना खुश रह सकता हूँ उतना खुश हूँ। वो टिड्डा जो है, जो हार्ड वर्किंग चींटियाँ थी उनको देख के हंसता है क्योंकि वो दिन रात काम करती थी। We are storing grain for the long winter ahead, they replied. वो क्या रिप्लाई करती हैं कि we are storing, storing means क्या होता है, किसी भी चीज़ को फ्यूचर के यूज़ के लिए जमा करना। तो वो क्या कह रही है, हम we are storing grain, grain होता है बेटा फूड, अनाज या कोई भी खाने की चीज़। For the long winter ahead they replied. उन्होंने क्या उसको आंसर दिया कि हम आने वाली लंबी सर्दियों के लिए खाना इकट्ठा कर रही हैं। The lazy grasshopper only laughed louder. जो वो आलसी टिड्डा था वो क्या है, वो केवल जोर से हंसा। Summer ended and the cold winter arrived. तो गर्मी खत्म होगी और कोल्ड विंटर आ गई, ठंडी सर्दी आ गई। पहले तो वो गर्मी में सारा दिन खेल रहा था और गाना गाता था और जो वो बेचारी चींटियाँ जो इतनी मेहनत करती थी उनका मजाक उड़ाता था। तो अब क्या हुआ, गर्मियाँ ख़त्म हो गई और ठंडी ठंडी सर्दियाँ आ गई। The wind blew strong and it started snowing. जो हवा थी वो तेज चलने लगी और क्या होने लगा, स्नोइंग यानी बर्फ़, बर्फ़ गिरने लगी। The grasshopper now began to worry. और जो ग्रास होपर था, वरी मीन्स परेशान, जो अब वो जो टिड्डा था अब उसको वो परेशान हो गया, उसको चिंता हो गई। There is no food to eat, no grass, no flowers और लीव्स। जब बर्फ़ पड़ गई तो बर्फ़ से तो सब कुछ ढक जाता है ना, तो वहाँ पे क्या था, वो इतना परेशान हो गया क्योंकि कोई फूड नहीं था खाने के लिए, कोई घास नहीं था, कोई फ्लावर नहीं था, कोई पत्ते नहीं थे। I can't see even the tiniest fly और वॉर्म। और वो क्या कह रहा है कि मुझे छोटी छोटी मक्खियाँ और कीड़े भी नहीं दिख रहे, कुछ भी नहीं दिख रहा। What will I do, मैं क्या करूँगा। I will surely starve. Starve मतलब स्टार्व होता है कि भूख से मर जाना, टू डाई इन हंगर, कि मैं तो भूख से मर ही जाऊंगा। ही क्राइड, वो चिल्लाया। Let me meet my kind neighbour the ant. फिर उसको किसकी याद आई, चींटियों की याद आई। उसने कहा मुझे अपनी जो दयालु सी काइंड सी पड़ोसी हैं चींटियां, उनसे मिलना चाहिए। The grasshopper remembered how the hard working ant had stored away grain for the winter. उसको क्या याद आया, जो हार्ड वर्किंग एंट थी उन्होंने सर्दियों के लिए खाना जमा किया हुआ था। सो ही नॉक्ड, नॉक्ड मीन्स खटखटाना, खटखटाना, दरवाजे पे नॉक करते हैं। ही नॉक्ड एट हर डोर, उसने क्या किया, उनके जो दरवाजा था उसको खटखटाया। Dear ant, I am hungry and cold, I have nothing to eat. प्यारी चींटी, मैं भूखा हूँ और मुझे ठंड लग रही है और मेरे पास खाने को कुछ नहीं है। I have nothing to eat, please can you give me some food, क्या तुम मुझे थोड़ा खाना दे सकती हो। The ant shook in anger, तो जो एंट थी उसको गुस्सा आया और गुस्से से वो शूक मीन्स एकदम से मतलब बिफर गई एकदम से। The ant shook in anger, lazy one, तुम आलसी, what were you doing all summer, तुम पूरी गर्मी क्या कर रहे थे। चींटी गुस्से से बोली, बिल्कुल एकदम अकड़ के, आलसी, तुम पूरी गर्मी क्या कर रहे थे। You were only singing and dancing, और तुम केवल नाच और गा रहे थे। You should have thought of the cold winter months ahead, और तुम्हें आने वाली ठंडी सर्दी के बारे में, जो ठंडी सर्दी के महीने मंथ्स आएंगे उनके बारे में सोचना चाहिए था। गो अवे, चले जाओ। She slammed her door shut, और उसने क्या, स्लैम्ड क्या होता है कि गुस्से से दरवाज़ा बंद कर लिया। Shut the door in anger, और उसने क्या किया, जोर से दरवाज़ा बंद किया। The lazy grasshopper was left as hungry as before, और जो आलसी टिड्डा था पहले की तरह भूखा रह गया। ये देखो, ये इसकी, पहले तो ये कितनी मस्ती से गा रहा था, अब देखो इसकी आईज भी कितना थका हुआ भूखा है। और ये देखो गुस्से में चींटियां। और ये जो है कहाँ से ली गई है story? Adapted from Aesop's fables. Aesop's की फेबल्स में से ली गई है। Now we will do new words. New words है hard working, arrived, starved, slammed. इन सब के मीनिंग मैंने आपको पहले ही बता दिए हैं। Now reading is fun. Question answers. How did the grasshopper spend his days? वो अपने जो दिन था वो कैसे मतलब बिताता था? The grasshopper spend his days idle, यानी कि वो मतलब कि खाली बिताता था। I D L E, idle, खाली बिताता था। Did the grasshopper find food in winter? No, the grasshopper did not find any food in winter. What did the ant tell the grasshopper when he asked for food? The ant said him that in summers he was passing his time idly. She also called him lazy. Let's talk. If you were asked to store things for the winter, what would you store? Name any three things. अगर तुम्हें कहा जाए कि तुम्हें सर्दियों के लिए चीज़ें इकट्ठी करनी है तो तुम क्या इकट्ठा करोगे? किन्हीं तीन चीज़ों के नाम बताओ। तो इसमें I would store gloves, socks, warm clothes, क्योंकि हमें खाना तो इकट्ठा करना नहीं, because we are human beings, we are not animals. So we, we, uh, we I would store gloves, socks and warm clothes. Which season do you like the most? I like mm, winter, or you can say summer, as per your choice. Tell the class, uh, the story of a grasshopper and the ant in your language. Uh, अपनी क्लास में अपनी ही लैंग्वेज में ये स्टोरी सुनानी है आपने। Circle the words, circle the word that mean the same. उन वर्ड्स को, uh, मतलब कि आपने सर्कल करना है जिनका मीनिंग सेम होगा। लाइक स्पीक, टॉक, दोनों को सर्कल करना है। कंप्लीट और फिनिश का मीनिंग सेम होता है, स्मॉल एंड लिटिल का मीनिंग सेम होता है, सिक एंड इल का मीनिंग सेम होता है, एंड बिग और लार्ज का मीनिंग सेम होता है। Next, when you hear winter and summer, what are the words that come to your mind? Write these words in the bubbles. जब आप सुनते हो सर्दी और गर्मी की बात तो तुम्हारे माइंड में कौन से वर्ड आते हैं? लाइक, uh, विंटर में, जो विंटर का ये बनाया हुआ है, तो इसमें आपके आते हैं, विंटर में आपके आते हैं heater, jacket, woollen clothes, gloves, scarf और हॉट सूप, कुछ भी लिख सकते हो। आ, समर में एक दिया हुआ है ice cream, cold drinks, cotton clothes, air conditions, fans. Let's write. Letters with numbers are given in the box. Pick up the letter under each number and replace the numbers by writing it in the blanks. तो इसमें क्या लिखा है कि जो बॉक्स में ये, अ, दिए हुए हैं नंबर्स, उनको each pick up the letter, letter लेना है under each number and replace the numbers by writing it in the blanks. तो ये कैसे करना है, जैसे कि the ये देखिए जो ट्वेंटी फोर है, ट्वेंटी फोर पे जी दिया हुआ है, ये देखिए ट्वेंटी फोर पे जी दिया हुआ है, तो इसको आपने यहाँ पे लिखना है ट्वेंटी फोर के ऊपर जी। और उसके बाद जैसे इसमें फिफ्टीन पे आपको ये ई दिया है, नहीं आर दिया है, सॉरी ये आर दिया है, तो इसमें आपको यहाँ पे लिखना है आर, यहाँ जी। तो ऐसे करके ये फर्स्ट में आएगा आपका Grasshopper, सेकंड में आएगा आपका वॉर्म्स, नेक्स्ट आपका ये आपने खुद करना है, नेक्स्ट में आपका एंट्स ईट ग्रेन्स। तो ऐसे करके आपने इसको पूरा करना है। बहुत ही अच्छा सा और फनी सा वर्क है। नेक्स्ट है आपका under picture A sentences describe what each person animal is doing. Under picture B write down what each is doing. Use the words he, she, it, they instead of a lady, a man, two girl and a dog. तो मतलब नाउन की जगह प्रोनाउन यूज़ करने हैं आपने बार बार वो करने से। तो आपका ये दिया हुआ है कि picture A under picture A sentences describe, इसमें दिया हुआ है कि आप इसमें क्या क्या कर रहे हैं ये पिक्चर ए में, तो आपने पिक्चर बी के बारे में बताना है कि ये क्या कर रहे हैं। जैसे अ लेडी इज साइकिलिंग, आगे लिखना है she is cutting the grass. Second में a man is running in picture A, और इसमें क्या लिखना है, a man is running, he is sleeping. Two girls are playing, और इसमें क्या कर रही है, two girls they are skipping, ये देखो स्किपिंग कर रही हैं इसमें, और इसमें प्ले कर रही हैं। नेक्स्ट है अ डॉग इज स्लीपिंग, इसमें सो रहा है और इसमें क्या हो रहा है, it is drinking water. Next आपका फेवरेट वर्क, ये जो कर्सिव राइटिंग है आपने इसको ट्रेस करके लिखना है। So this is all about today. तो कैसी लगी आपको ये स्टोरी? आज आपका सेकंड क्लास का marigold का कंप्लीट सिलेबस हो गया है। उसके बाद हम थर्ड क्लास से शुरू करेंगे। जो भी बच्चा नया है और अभी एग्ज़ाम्स आपके आने वाले हैं, I hope आपको इससे कुछ हेल्प मिलेगी मेरी वीडियोस से। प्लीज़ अगर आपको ये पसंद आ रही हैं लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, और मिलते हैं आपकी नेक्स्ट क्लास क्लास में। Till then bye bye.